om shanti. आज 27 जुलाई 2023 बाबा के साकार मुरली के मुख्य पॉइंट्स हैं। आज बाबा ने पूरी मुरली में बहुत बहुत सावधानी दी है। बाबा कहते आज की मीठे बच्चे कोई भी विकर्म करके छिपाना नहीं। बाबा ने कहा, अगर छिपाया और सभा में आकर के बैठ गए तो बहुत दंड मिलेगा और विकार की कड़ी भूल कभी भी नहीं करना। इसके ऊपर बाबा ने विशेष बार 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 ध्यान खिंचवाया है। और बाबा ने प्रश्न में पूछा है आज कि किस लक्ष्य को सामने रखते हुए पुरुषार्थ में आगे बढ़ते रहेंगे, क्या लक्ष्य रखा जाए? तो बाबा ने उत्तर में बताया कि हमें सपूत बच्चा बनना है, ये लक्ष्य सामने रखो, और माता पिता के तख्त नशीन बनना है, हर कदम में फॉलो करना है, और ऐसी कोई चलन नहीं चलनी है जिससे कुल कलंकित हम बने। बाबा कहते सपूत बनना है, किसी भी विकार के वश हो चकनाचूर नहीं होना। चकनाचूर हो गए तो सत्यानाश हो जाएगी, फिर बहुत दुखी होंगे। और बाबा ने आज गीत मुरली में सुनाया, बचपन के दिन भुला ना देना, आज हंसे कल रुला ना देना। तो बाबा कहते बच्चे तुमको ईश्वरीय गोद मिली है, तो ईश्वरीय बचपन है ये। अगर विकारों में गए तो समझो मर गए। तो बाबा कहते बाबा सदा सुख देने वाला है, दुख नहीं देता। परंतु एक बात ध्यान में रहे कि धर्मराज के रूप में हिसाब पूरा लेंगे। बाबा कहते वैसे मैं सुखदाता हूँ, लेकिन बाबा के साथ में क्या है, जैसे गवर्नमेंट है तो उनके साथ धर्मराज अर्थात चीफ जस्टिस बड़ा जज भी है। सुखदाता भी हूँ और साथ साथ पूरा हिसाब भी लेता हूँ। बाबा के अगर विकारों में गए और नहीं सुनाया, सच नहीं बताया, तो सौ गुना दंड भी पड़ जाएगा। बच्चा बनकर फिर अगर छिप करके नरक का द्वार बने और बाबा को समाचार नहीं दिया तो बाबा कहते फिर एकदम गिर पड़ेंगे और विजय को भी नहीं पा सकते। बाबा ने यहाँ तक कह दिया कि तुम फिर पुरुषार्थ भी नहीं कर सकते। बाबा पहले से बतला देते हैं कि बहुत बच्चे ऐसे हैं जो स्वयं को छिपाते हैं और विकारों में जाते रहते हैं। तो बाबा ने कहा ये बहुत बड़ा पाप है, छिपाना माना स्वयं को मारना। तो बाबा कहते इससे अच्छा तो मेरे बच्चे ही ना बने तो ही अच्छा है। बाबा ने एग्जाम्पल दिया कि दुनिया में कोई कपूत बच्चा होता है तो माँ बाप क्या कहते, इससे अच्छा तो मुआ भला।
तो ऐसे ही बाबा कहते कि यहाँ भी मैं ये कहता हूँ कि इससे अच्छा तो ये मेरा बच्चा बनता ही ना। फिर बाबा कहते कई समझते हैं कि यहाँ बाबा को क्या पता चलता है हमने क्या किया। तो बाबा ने कहा ये ब्रह्मा भले बाहरयामी है, लेकिन मैं तो अंतर्यामी हूँ, मुझे सब पता चलता है कि बच्चे क्या कहते हैं क्या करते हैं। फिर बाबा ने आ खास कर कहा नारी के लिए, बाबा कहते तुम नारियों को बाबा खास खबरदार करते हैं, तुम्हें कभी झूठ नहीं बोलना। बाबा पुरुषों से तो नारी पर जास्ती रहम दिल बनकर आया है, क्योंकि नारी सताई बहुत गई है। बाबा कहते मैंने कलश भी नारी पर दिया है, तो नारी पर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है। बाबा ने कहा कि तुम माताओं ने मुझे बहुत पुकारा है, तो माताओं को बहुत खबरदार आज बाबा कर रहे हैं। बाबा कहते नाम भी तुम्हारे ऊपर पड़ते हैं, पुखराज परी, नीलम परी। आगे बाबा ने समझाया कि ट्रेटर कैसे बनते हैं। बाबा कहते देखो तुम तैयारी कर रहे हो स्वर्ग में जाने के लिए, फिर अगर विकारों में गिरे तो गिरे तो स्वर्ग में नहीं जा सकते। तो मूल बात बाबा बार बार कह रहे हैं कि पतित नहीं बनना। शिव बाबा तो जानते हैं ना, परंतु एक एक से फिर भी पूछते रहेंगे। अपवित्र बन और फिर छिपाया तो बहुत कड़ी से कड़ी सजा भोगनी पड़ेगी, तो ट्रिब्यूनल बैठती उनके लिए। फिर बाबा कहते कि बाबा भी बैठेंगे, ब्रह्मा बाबा भी सामने बैठेंगे, धर्मराज भी बैठेंगे। फिर धर्मराज बतलाते हैं कि तुम फलाने समय पर विकार में गए और फिर सभा में आकर भी बैठे, तो बताया नहीं था सच, अब खाओ सजा। तो बहुत खबरदार रहना है। जब कभी विकार में जाएं तो बाबा कहते फिर यहाँ बैठ नहीं सकते हैं आकर, ऐसे बहुत सेंटर्स पे आके बैठ जाते हैं। लेकिन बाबा कहते बाबा तो जानते हैं, अगर उनको कहें ना बैठो तो कोई समय जाकर फिर क्या बन जाते हैं, ट्रेटर, असुर बन जाते हैं, विघ्न डालते हैं, हंगामा करने लग पड़ते हैं। तो इसको कहते हैं पतित राज्य के विघ्न, कांटे बन करके विघ्न डालते हैं। तो ऐसी आत्मा यज्ञ में क्या बन जाती है, विघ्न बन जाती है। तो बाबा कहते विघ्न डालते हैं। तो इसका ही बाबा कहते शास्त्रों में लिखा हुआ है ना, यादगार कि इंद्रप्रस्थ में शैतान आकर छिपकर बैठ जाते थे। फिर बाबा ने आगे और बात पर ध्यान खिंचवाया कि बाबा कहते देखो हमेशा ये ख्याल रखना है हर एक को कि जैसा कर्म हम करेंगे हमको देखकर और करेंगे। अगर हम बाबा के बनकर के विकार में गए, देहाभिमान में आए या लोभ आदि में आए तो सर्विस नहीं कर सकते। फिर दूसरी आत्माएं हमें देखेंगी, वो भी नाराज हो जाएंगी, कैसे लोग हैं ये। तो ब्रह्मा कुमार कुमारी बनना माना बाप का नाम रोशन करना है। आगे बाबा कहते कि तुम हो यात्री, यात्रा पर हो।
तो यात्री है, यात्रा पर है तो बाबा कहते शिव बाबा को और स्वीट होम को नहीं भूलना है। अगर भूले तो माया ज़ोर से थप्पड़ लगा देगी और विकारों से बाबा कहते बच के रहना है, कोई बात बाबा से छिपानी नहीं है, शिव बाबा से कुछ भी छिप ना सके, सजा तो उनको देनी ही देनी है। बाबा कहते यात्रा पर हैं, ये कभी मत भूलो, लेकिन कहीं भूल जाते हैं तो बहुत गंदे बन जाते हैं। तो बाबा कहते कि बाबा के पास जब बच्चे आते हैं तो उनकी बातचीत से मालूम पड़ जाता है कि ये पतित हैं, मुश्किल ही पवित्र रहते होंगे, शक पड़ता है। और फिर मुरली में समझाया भी जाता है। बहुत है जो छिपाते हैं। तो बाबा कहते छिपाना नहीं है, नहीं तो विजय माला में कभी भी नहीं आ सकते। बाबा कहते कोई कोई तो ऐसे बच्चे हैं, सारे दिन में एक घंटा, आधा घंटा भी याद नहीं करते हैं। उनके लिए बाबा की याद में रहना बड़ा ही मुश्किल है। बाबा बार बार सावधान करते रहते हैं कि तुम यात्रा पर हो, काम विकार यहाँ नहीं होना चाहिए, नहीं तो तुम बहुत बहुत दुखी होंगे और बाबा से बैकुंठ का वर्षा भी नहीं मिलेगा और अपना पद का भी सत्यानाश कर दोगे। फिर बाबा ने कहा, काम महाशत्रु है जो तुमको आदि मध्य अंत दुख ही देता आया है। बाबा कहते आगे कि जो बुढ़ियाएँ हैं, जो कन्याएँ हैं, जो विकार से बची हुई हैं और जो विधवाएँ हैं, बहुत भाग्यशाली है। इतनी बाबा की नज़रों में इतनी प्योरिटी की वैल्यू है। तो बाबा कहते हैं कि पतियों का पति शिव बाबा तुमको मिला है तो तुमको बेहद का वर्षा स्वर्ग का मालिक बना देते हैं, तो फट से पवित्र बन जाना चाहिए। लेकिन बाबा कहते गुटखा खाते रहते हैं, विष पीते रहते हैं, धारणा करते नहीं हैं, तो फिर चकनाचूर हो जाते हैं, काम के गटर में गिर जाते हैं, जो अपवित्र बन जाते हैं और बाबा को लिखते नहीं है, बाबा हमने हार खाई है। तो बाबा कहते बाप उनको सावधान कर रहे हैं कि तुम अपना सत्यानाश मत करो। आगे बाबा कहते कि बाप को निरअहंकारी बन पतित दुनिया में आना पड़ता है। मुझे सिर्फ बच्चों को ही मिलना है और बच्चे मुझे जानते हैं, लेकिन इसमें भी माया कोई कोई को नाक से पकड़ करके गिरा देती है, रिगार्ड नहीं रखते हैं। ओहो भगवान हमको पढ़ाते हैं, हम कितने सौभाग्यशाली हैं। इस तरह से बाबा कहते तुम्हारे अंदर भावना होनी चाहिए। तो बाबा साधारण कितना बैठा हुआ है, तुम बच्चों को भी ऐसा निरंकारी बनना है जैसे बाबा खुद है। बाबा के तुमको भी ऐसे बनना है। वो तो है निराकार, देह का अहंकार उनको हो ना सके, तो आप भी तो निरंकारी बनो। आप मुए मर गई दुनिया। तो बाबा कहते हमको अब बाबा के पास जाना है, ये हमेशा याद रखो।
और ये दुनिया अब कब्रिस्तान बनने वाली है, कब्रिस्तान ही है, तो इसको क्या याद करना। ऐसे अपने आप से बातें करते रहो तो खुशी का पारा भी चढ़ेगा और प्रफुल्लित रहेंगे। फिर बाबा सावधानी देते हैं मोह विकार के लिए। तो बाबा कहते कि कोई कोई तो मोह के ऐसे कीड़े हैं जैसे कि बंदर और बंदरियां, तुलना बाबा ने की। बाबा कहते मित्र संबंधी आदि में ऐसी बुद्धि को फंसा हुआ है कि टूटता ही नहीं है, उनको बार बार याद करते रहते हैं। तो बाबा कहते ऐसे याद ही नहीं रहता उनको कि हम यात्रा पर हैं, बाबा लेने के लिए आए हैं। तो माया उनकी, बाबा कहते फिर ना की कहीं काट ना दे। खुशी तुमको होनी चाहिए, खुशी का पारा चढ़ना चाहिए कि जाकर के बहुतों को ज्ञान का दान दें ताकि उनका आशीर्वाद मिले। बाबा ऐसे बच्चों को सेवा की प्रेरणा भी देते हैं। तो बाबा आगे कहते हैं कि ज्ञान मार्ग में तुमको अपना जो नेचर है बहुत बहुत मीठा रखना है, लून पानी नहीं होना है, माना आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। और जो विकारी संबंध है, विकारी दुनिया है, उनसे नाता तोड़ देना है। और आगे बाबा ने कहा कि अपने आप को क्या बनाओ, गद्दी नशीन बनने लायक। अगर मम्मा बाबा कहते हो तो उन जैसा गद्दी नशीन बनने के लिए उतना पुरुषार्थ भी करना है। तो जितना सपूत होंगे तो बाबा कहते मैं भी सपूत बच्चों को देख करके बहुत खुश होता हूँ। आगे बाबा ने स्पेशल अंडरलाइन करवाया, ध्यान खिंचवाया है धारणा के सार में कि हमेशा याद रखो हम यात्री हैं, संभल संभल कर चलो और पवित्र जरूर जरूर रहना है। और साथ ही साथ कहा कि निरहंकारी बनो जैसे बाबा है। और वरदान में बाबा ने समझाया, कराने वाला करा रहा है, इस स्मृति द्वारा निमित्त बन हर कर्म करने वाले क्या बन जाओ, बेफिक्र बादशाह बन जाओ। बाबा कहते हमेशा याद रखो कि मुझे कौन चला रहा है, मेरा जीवन चलाने वाला कौन, तो स्वयं बाबा ही मेरे द्वारा करण करावनहार बन के मेरे को चला रहे हैं। मैं कर रहा हूँ ये भान भी आया तो बेपरवाह नहीं रह सकते, लेकिन बाप द्वारा निमित्त बना हुआ हूँ ये स्मृति रहे तो निश्चिंत रहेंगे। कल क्या होगा उसकी चिंता भी नहीं होगी। उन्हें यह निश्चय रहता है कि जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होने वाला है वो बहुत अच्छा होने वाला है। क्यों? क्योंकि कराने वाला कौन है? अच्छे ते अच्छा कल्याणकारी बाबा है। तो क्या बन जाएंगे? बेपरवाह बादशाह। फिर बाबा ने स्लोगन में समझाया कि अपने शांति और सुख के वाइब्रेशन से हर एक को सुख चैन की अनुभूति कराओ।
है ना। हाँ, ऐसे सुख चैन की अनुभूति सारी दुनिया को कितनी जरूरत है इस टाइम। तो बाबा कहते तुम अपने शांत स्वरूप और सुख स्वरूप में से टिक जाओ कि सारी आत्मा को सुख चैन की अनुभूति कराओ, तभी क्या कहेंगे, सच्चे सेवाधारी। ठीक है, तो ये थे बाबा के आज के मधुर मधुर महावाक्य। ओम शांति।